हेलो गाइज, आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं कमलेश फिर से आपके channel SUCCESS MANTRA BY DEEPAK RAI पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे एसएससी, बैंक एंड रेलवे और ऑल अदर स्टेट एग्जाम जितने भी होते हैं उसके लिए आपको रीजनिंग एंड मैथ्स की क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराई जाती है। यहाँ पे अच्छे लेवल की मैथ्स और रीजनिंग क्वेश्चन कराया जाता है। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिए और लास्ट तक वीडियो देखिए। और देखिए आज हम लोग मैथ्स की क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यदि two P plus one by P is equal to four है तो P Q upon P Q plus one by eight P Q का वैल्यू किसके मतलब बराबर होगा। देखिए इसमें कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ क्या दिया हुआ है आपको, यहाँ दिया पी क्यू दिया है और एट पी क्यू दिया है। देख रहे हैं यहाँ टू पी क्यू दिया है, टू पी दिया है और पी दिया है। सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, अगर मानिए अगर हम इसको क्यूब करते हैं दो बोथ साइड्स, तो हमको पी क्यू होना चाहिए, यहाँ एट पी होना चाहिए, समझ गए। तो यहाँ हमको क्या करना पड़ेगा, आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, क्वेश्चन के अनुसार देखिए हमको क्या करना है, बोथ साइड्स हमको वन बाई टू से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। माने इस साइड भी वन बाई टू से और इसको भी वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, समझ गए। तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा और यहाँ वन बाई टू पी हो जाएगा, समझ गए, यहाँ टू आ जाएगा। अब इसको क्या करना है, इसको दोनों तरफ आपको क्यूब कर देना है, समझ गए। अब क्यूब ए प्लस बी का क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B into A plus B. अब इसी के फार्मूला का यूज करके आपको क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करना है। देखिए करते हैं, कितना आ गया था, जैसे P plus one by two P आ गया था। अब देखिए इसका फार्मूला क्या होता है, ए क्यूब हो गया P cube plus two P, two P का क्यूब करेंगे तो एट पी एक क्यूब आ जाएगा प्लस थ्री ए बी, यानी three into P into one by two P into A plus B, यानी P plus one by two P, समझ गए। इक्वल टू कितना था, टू था, तो इसका भी इसका क्यूब करेंगे तो एट आ जाएगा, समझिए। तो देखिए इसका पी और इसका पी क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, यानी और इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, इसकी वैल्यू टू दी हुई है, यानी इसकी वैल्यू यहाँ टू रख देंगे, तो टू रखेंगे तो क्या होगा, ये ये कैंसिल हो जाएगा, यानी आपका इसकी वैल्यू निकालनी है ना, तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए यानी इसको क्या कर देंगे, इसको इस साइड ला देंगे, यानी P cube plus one by eight P की वैल्यू इधर लाएंगे तो क्या होगा, एट माइनस थ्री हो जाएगा, यानी फाइव हो जाएगा, यानी इस तरह से इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका फाइव। इस तरह से आपका पार्ट बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, समझ गए। तो पार्ट बी आपका राइट हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए ये क्वेश्चन क्या कर रहा है कि one point five A equal to zero point zero four B हो तो B minus A upon B plus A का वैल्यू बताना है। देखिए पहले हमको क्या करना पड़ेगा, ए और बी का रेशियो निकाल दीजिए। ए और बी का रेशियो कैसे निकालेंगे, देखिए इसको क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, यानी ए अपॉन बी करेंगे, यानी ए तो यहाँ रखा हुआ है, बी इधर से ला दिया इसको, तो ए अपॉन बी हो गया। अब देखिए जीरो पॉइंट जीरो फोर है और इसकी वैल्यू क्या है one by one point five, यानी इसको इधर ला दिए, समझ गए, यानी वन पॉइंट से वन पॉइंट क्या हो गया, यहाँ आ जाएगा पॉइंट, समझ गए, यानी वन पॉइंट अगर इसको हटाएंगे तो क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, समझ गए, यानी फोर अपॉन वन फिफ्टी आ गया। तो इसको क्या कर देंगे, दो से डिवाइड कर देते हैं, यानी दो अपॉन क्या होगा, दो बटा पचहत्तर आ गया, समझ गए, यानी ए की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ गई, और बी की वैल्यू पचहत्तर आ गई। अब इसी की वैल्यू क्या आएगा, इसमें रख देना है, पुट कर देना है, ए की वैल्यू दो और बी की वैल्यू पचहत्तर। तो देखिए अगर इसमें रखते हैं तो क्या आ गया, बी की वैल्यू कितनी आई थी पचहत्तर, यानी पचहत्तर माइनस कितने कर देंगे दो, और फिर पचहत्तर प्लस दो कर देंगे, यानी आपका क्या हो जाएगा तिहत्तर अपॉन आपका सतहत्तर, ये क्या हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका पार्ट ए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो गया, समझ गए। हाँ, तो आप लोग अगर चैनल पर नए नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यदि एन कोई प्राकृतिक संख्या है तो एन क्यूब माइनस एन सर्वदा किस बड़ी से बड़ी संख्या से विभाजित होगा, समझ गए, यानी एन क्या है आपका प्राकृतिक संख्या दिया हुआ है, यानी नेचुरल नंबर दिया हुआ है, यानी तो कह रहा है कि एन क्यूब माइनस एन कौन सी संख्या से वो बड़ी से बड़ी संख्या से क्या होगा विभाजित हो जाएगा। यानी इसमें क्या कर देंगे, आपको हिट एंड ट्रायल मेथड रखना पड़ेगा। हम जानते हैं कि नेचुरल नंबर किससे स्टार्ट होता है, वन से, one two three four five ऐसे क्या होगा, ये सब नेचुरल नंबर है। यानी देखिए वन अगर इसकी वैल्यू पुट करते हैं तो क्या आ जाएगा, वन का क्यूब माइनस वन यानी जीरो हो जाएगा। तो जीरो तो इसमें से कोई ऑप्शन दिया नहीं। अब देखिए वन रखते हैं, पुट करते हैं, तो यानी टू रखते हैं तो टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू का क्यूब करेंगे तो एट आ जाएगा और यहाँ टू आ जाएगा, यानी सिक्स हो जाएगा, समझ गए। और थ्री पुट करते हैं एक बार और बढ़ा तो थ्री करेंगे ट्वेंटी सेवन हो जाएगा क्यूब और माइनस थ्री यानी ट्वेंटी फोर। देख रहे हैं इसमें से देखिए कि इसमें कौन सा डिवाइड हो जा रहा है, ये तो नहीं होगा, थ्री तो होगा नहीं क्योंकि बड़ी से बड़ी संख्या पूछ रहा है ना। अब देखिए सिक्स दिया हुआ है, ट्वेल्व दिया हुआ और एटीन दिया हुआ है। तो देखिए तो इसमें क्या हो गया, सिक्स तो आ रहा है तो इसमें से क्या होगा, ट्वेल्व नहीं होगा और एटीन क्या है, ट्वेंटी फोर से डिवाइड नहीं होता है, यानी आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पार्ट बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, समझ गए। तो आपका राइट आंसर सिक्स हो जाएगा, समझ गए। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक तांबे के तार जिसकी लंबाई छत्तीस मीटर तथा व्यास दो मिलीमीटर है, उसको पिघलाकर एक गोला बनाया गया है, तो गोले का अर्ध व्यास आपको सेंटीमीटर में क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो देखिए तांबे का तार यानी तांबे किस रूप में होता है, सिलेंडर रूप में होता है, समझ गए। और उसको कह रहा है कि उसको पिघलाकर किस में बनाया जा रहा है, गोले में बनाया जा रहा है, यानी स्फीयर में बनाया जा रहा है।
समझ गए। तो यानी हम जानते हैं कि किसी भी मटेरियल को अगर पिघला कर दूसरे मटेरियल में उसको क्या करते हैं, बदलते हैं, तो क्या चेंज नहीं होता है, उसका आयतन हमेशा चेंज नहीं होता है, समझ गए। यानी वॉल्यूम उसका क्या होता है, सेम होता है, समझ गए। तो इसमें आपको क्या करना है कि दोनों का आपको वॉल्यूम इक्वल इक्वल कर देना है, क्योंकि पिघला कर दूसरे में चेंज करते हैं तो क्या आयतन तो सेम ही रहता है ना, उसी से जो पूछना है उसको आपको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए कैसे करते हैं। देखिए इसकी लंबाई दी हुई है, यानी अब क्या है, सिलिंड्रिकल शेप में होता है, यानी तो क्या होगा, बेलन क्षेत्र, तो आपका वॉल्यूम क्या होता है बेलन का, यानी वॉल्यूम का आयतन का मतलब बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच. और, और क्या गोला का क्या होता है, four by three pi r cube होता है। अब दोनों को इक्वल कर दिए। अब देखिए किसकी वैल्यू पूछ रहा है, गोले का अर्धव्यास पूछ रहा है ना, यानी हमको क्या करना है, आर, ये आर की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, समझ गए। तो देखिए अब देखिए इसकी वैल्यू क्या दी हुई है, आर की वैल्यू दी हुई है यहाँ पे, यहाँ दो मिलीमीटर व्यास दिया हुआ है, यानी डायमीटर दिया हुआ है। तो आर की वैल्यू निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको दो से डिवाइड कर देगा, यानी वन मिलीमीटर क्या हो जाएगा इसका व्यास, क्या होगा, त्रिज्या आ गया। अब कर एक सेंटीमीटर फाइंड आउट करना है, तो हम जानते हैं कि एक सेंटीमीटर में कितने दस मिलीमीटर होते हैं, दस मिलीमीटर होते हैं। तो इसको क्या करते हैं, सेंटीमीटर में चेंज कर देंगे, यानी वन बटा क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा सेंटीमीटर में, यानी यहाँ, यहाँ पाई से पाई क्या हो जाएगा, इसको कैंसिल कर देते हैं। अब देखिए तो यानी वन बाई दस का स्क्वायर कर देंगे, समझ गए, यानी वन बाई दस का स्क्वायर कर देंगे। और एच की वैल्यू क्या दी हुई है, लंबाई दी हुई है थर्टी सिक्स मीटर, यानी इसको भी सेंटीमीटर में चेंज करना पड़ेगा ना, क्योंकि यूनिट क्या है सेम में रखना पड़ता है। तो यहाँ छत्तीस सौ हो जाएगा, समझ गए। अब देखिए इसको, इसको स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हंड्रेड हो जाएगा, समझ गए। तो यानी हंड्रेड हो जाएगा तो दो जीरो दो जीरो क्या हो गया, कैंसिल हो गया, यानी इसकी वैल्यू क्या आ गई, छत्तीस आ गई। अब देखिए इसको इक्वेट करना है, पाई की वैल्यू ऑलरेडी कट गया है, यानी देखिए क्या करते हैं, क्या आया था, छत्तीस आ गया था, और इधर क्या था, four by three pi already cut चुका था, तो यानी आर क्यूब था, समझ गए। यानी इसको इधर लाएंगे थ्री अपॉन फोर, समझ गए। तो क्या हो जाएगा ये नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस हो गया, यानी आर क्यूब की वैल्यू सत्ताईस है, तो आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, अंडर क्यूब रूट निकाल देंगे तो क्या हो जाएगी इसकी थ्री आ जाएगी, समझ गए, थ्री सेंटीमीटर। तो यही पूछ रहा है कि इसका अर्धव्यास, गोले का अर्धव्यास क्या है, तीन सेंटीमीटर, समझ गए। इस तरह से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पार्ट बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि किसी वस्तु के क्रय मूल्य पर बीस परसेंट का लाभ हो तो उसके विक्रय मूल्य पर परिकलन करने पर लाभ की प्रतिशतता क्या होगी। देखिए आप जानते हैं कि किसी भी वस्तु का अगर लाभ प्रतिशत निकालना हो और हानि प्रतिशत निकालना हो तो किस पे निकालते हैं, क्रय मूल्य पर निकालते हैं, समझ गए। तो ये कह रहे हैं कि बीस प्रतिशत का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, यानी बीस प्रतिशत को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटा पाँच लिख सकते हैं, समझ गए। तो कह रहे हैं यहाँ क्या होता है, यही तो क्रय मूल्य होता है, यही तो सीपी होता है, यानी यानी पाँच क्रय मूल्य पे कितना लाभ हो रहा है, एक का लाभ हो रहा है, तो जितना लाभ होता है क्या होता है उसको ऐड कर देते हैं तो क्या हो जाता है, वही तो विक्रय मूल्य आ जाता है। यानी पाँच क्रय मूल्य पे अगर एक ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, विक्रय मूल्य हो जाएगा। यानी पाँच एक प्लस क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, छः आपका विक्रय मूल्य हो जाएगा, यानी सेलिंग प्राइस हो जाएगा। अब कह रहा है कि सेलिंग प्राइस पे अगर निकालेंगे तो उसका प्रतिशत लाभ कितना होगा, यानी क्या हो जाएगा, यहाँ वन, वन का निकल रहा है, वन के निक-, वन पार्ट को तो निकालना है, तो यानी ये क्या हो जाएगा, बेस आपको सिक्स लेना है, यानी छः लेना है, एस पी को लेना है, यानी विक्रय मूल्य को लेना है, तो यानी वन बाई सिक्स कर देंगे, इसका लाभ प्रतिशत निकाल देंगे। देखिए क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, यानी सोलह सही दो बटा तीन आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए। यहाँ कह रहा है कि यानी कॉस्ट प्राइस बेस न मानकर आपको सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य बेस मानकर आपको निकालना है प्रतिशत। समझ गए। तो हम जानते हैं कि लाभ होता है तो क्या होता है, यहाँ प्लस है तो क्या होगा, यहाँ सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, और वन बाई छः इंटू हंड्रेड कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी सोलह सौ दो बटा तीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन क्या आ रहा है कि किसी वस्तु के मूल्य में पहले दस प्रतिशत की वृद्धि तथा उसके उपरांत बीस प्रतिशत की वृद्धि की गई, यदि अंतिम बढ़ा हुआ मूल्य तैंतीस रुपया हो तो प्रारंभिक मूल्य कितना था। देखिए दस परसेंट पहले वृद्धि होती है, मानिए क्या है, प्रारंभिक मूल्य कितना मान लिए, एक्स मान लिए। अब कह रहा है कि दस परसेंट वृद्धि, यानी दस परसेंट को क्या लिख सकते हैं, एक बटा दस। अब कह रहा है वृद्धि हो रहा है, यानी यानी दस से कितना हो जा रहा है, ग्यारह हो जा रहा है, यानी पहला पार्ट कितना हो जाएगा, ग्यारह अपन दस लिख देंगे। अब देखिए फिर दूसरे बार कितना बढ़ रहा है, बीस परसेंट। बीस परसेंट के लिए क्या लिख सकते हैं आप, एक बटा पाँच, इसमें भी वृद्धि हो रहा है, यानी पाँच से क्या हो जा रहा है, छः हो जा रहा है, तो आप क्या लिख सकते हैं इसको, छः बटा पाँच। समझ रहे हैं। तो ये कह रहा है कि इसके वृद्धि होने के बाद लास्ट में कितना आता है वैल्यू आपकी, तैंतीस रुपये आती है। समझ गए। तैंतीस रुपये आती है तो क्या करना है, इसी को सॉल्व कर देना आपको, एक्स की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा। समझ रहे हैं। तो आइए देखिए इसको सॉल्व करते हैं, कैसे करते हैं। तो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, यानी इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा, यानी थर्टी थ्री और इधर टेन इंटू फाइव और इसको डिवाइड कर देंगे कितना, एलेवन इंटू सिक्स। समझ गए। इसको सॉल्व कर लेते हैं, ग्यारह से तीन बार में तैंतीस कट गया और ये तीन दो चार छः हो जाएगा, फिर दो पाँच दस हो जाएगा, यानी आपका क्या हो जाएगा, पाँच पच्चे पच्चीस आपका इनिशियल अमाउंट, मतलब क्या है, शुरू में कितने थी, मूल्य कितना था, पच्चीस रुपये। समझ गए। इस तरह से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पार्ट डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी पच्चीस रुपये इसका मूल्य था शुरू शुरू में। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि one square plus two square plus three square plus यहाँ तक कितने तक ऐड करना है आपको, दस स्क्वायर तक ऐड करना है आपका, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब जानते हैं कि अगर क्या होगा, अगर ऐसा संख्या हो तो इसका डायरेक्ट फार्मूला होता है, डायरेक्ट सम ऑफ क्या होगा, स्क्वायर ऑफ नंबर, यानी n into n plus one into two n plus one upon six. इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। अगर स्क्वायर का सम को ऐड करना है, कितने टर्म तक निकालना है, वही उसकी वैल्यू क्या होगी, एन की वैल्यू हो जाती है। यानी दस तक निकालना तो एन की वैल्यू दस हो जाएगी। अगर यहाँ बीस स्क्वायर तक करना होता तो यहाँ एन की वैल्यू क्या होती, बीस लेते, समझ गए। तो अगर सम स्क्वायर का मतलब सम निकालना हो तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला होता है। अगर ऐसे लिखना, इसका इसका ऐसे लिखा होगा तो क्या होगा, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला होता है n into n plus one by two होता है, समझ गए। यानी स्क्वायर का फॉर्मूला ये होता है। तो देखिए एन की वैल्यू इस यहाँ दस पुट करके वैल्यू निकाल देते हैं। देखिए तो आपको बताया था फॉर्मूला क्या होता है, एन इंटू यानी n into n plus one यानी ग्यारह हो जाएगा, फिर टू एन प्लस वन यानी दो गुणे दस बीस और इक्कीस हो जाएगा, अपॉन छः हो जाएगा, समझ गए। तो तीन दूजा छः, तीन सात इक्कीस, समझ गए, दो पाँच दस यानी पाँच सात पैंतीस, पैंतीस में ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, पैंतीस में ग्यारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ, तीन सौ पचास प्लस पैंतीस, तीन सौ पचासी, समझ गए। यानी पार्ट बी आपका क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सर एक ये क्वेश्चन हो रहा है कि एक पाइप किसी पानी के टैंक को एक अन्य पाइप की तुलना में तीन गुनी तेज़ी से भरता है। यदि दोनों पाइप मिलकर खाली टैंक को पूरा भरने में छत्तीस मिनट लें तो धीमी रफ्तार वाला पाइप अकेले टैंक को भरने में कितना समय लेगा। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, पाइप एंड सिस्टर्न से। देखिए इसमें क्या करना होगा आपको, कह रहा है कि दो पाइप है दिया हुआ है, एक कह रहा है कि, कि एक पाइप जैसे माने ए मान लिया और दूसरी पाइप बी मान लिया, समझ गए। एक की क्षमता क्या है, एक है, तो दूसरी की क्षमता क्या है, तीन है, तीन गुना तेईस से भर रहा है ना, तो वन मान लिया इसका उन्नीस, तो इसका तीन यूनिट मान लिया, समझ रहे। और कह रहा है कि छत्तीस मिनट तक दोनों पूरा भरते हैं, यानी एक मिनट में ये एक यूनिट भर रहा है और एक मिनट में तीन यूनिट भर रहा है, तो एक मिनट में अगर दोनों को मिल के भरेंगे तो कितना मिनट भरेगा, चार यूनिट भर देगा। अब कह रहा है कि छत्तीस मिनट तक चारों मतलब दोनों मिल के भरते हैं, यानी टोटल कैपेसिटी क्या हो जाएगा टैंक का, टोटल उसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, छत्तीस इंटू चार, समझ गए। तो इसका टोटल वॉल्यूम निकल गया। अब कह रहा है कि अगर धीमी रफ्तार वाला पाइप अकेले टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, तो इसका देखिए इसका कितने पर यूनिट कितना भर रहा है, एक यूनिट भर रहा है, यानी इसमें से इसको डिवाइड कर देंगे, समझ गए। तो जो आएगा उसका क्या हो जाएगा, वही समय निकल जाएगा। अब देखिए छत्तीस इंटू चार से वो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, चार छक्के चौबीस और चार तीन बारह दो चौदह, समझ गए। अब इसको हमको क्या करना है, देखिए घंटा में दिया हुआ है तो आपको इसको घंटे और मिनट में चेंज करना पड़ेगा, यानी साठ से डिवाइड कर देंगे। तो देखिए साठ दूना एक सौ बीस और कितना रिमाइंडर बचा चौबीस, समझ गए। तो एक सौ बीस और चौबीस यानी दो घंटे और चौबीस मिनट आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए, यानी इसको हम दो से डिवाइड कर देंगे, दो से मल्टीप्लाई किया एक सौ बीस और कितना आ गया चौबीस अपॉन क्या हो जाएगा साठ, यानी यही आपका क्या हो गया चौबीस मिनट एक्स्ट्रा हो गया, यानी दो घंटे और चौबीस मिनट आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी पार्ट डी आपका क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यदि किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा भुजा को दस परसेंट बढ़ा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितना वृद्धि होगी। आप जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए स्क्वायर होता है, ए स्क्वायर होता है, ए वहाँ उसके क्या है भुजा है। आपको बताया कि थे कि अगर दो बार कोई भी संख्या इफेक्टिव परसेंटेज निकालना है तो दो बार अगर कोई संख्या बढ़ रहा है तो उसको डायरेक्ट फार्मूला क्या होता है, A plus B into plus A B into hundred होता है। समझ गए। तो कह रहा है कि ए यानी साइड है, बी साइड है, यानी दोनों इस साइड क्या है, ये तो सेम ही था ना, तो यानी यहाँ दस परसेंट बढ़ रहा है, यहाँ भी दस परसेंट बढ़ रहा है, यानी ए और बी की वैल्यू क्या है दस है, और डायरेक्ट फार्मूला में रख के आपको क्या आ जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। आइए निकालते हैं, यहाँ क्या हो जाएगा दस हो जाएगा, फिर यहाँ भी दस हो जाएगा, यानी दस इंटू दस अपॉन में हंड्रेड। समझ गए, यानी दस इंटू दस हंड्रेड हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया, तो ये क्या हो जाएगा दस दस बीस और एक क्या हो जाएगा इक्कीस परसेंट। समझ गए। तो इसमें क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि हो जाएगी, इक्कीस परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। समझ गए। तो इस इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका पार्ट बी इसका राइट आंसर, यानी इक्कीस परसेंट राइट आंसर हो जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि W one upon W two कितना है, टू टू सही थ्री, और W one upon W three कितना है इसका ratio one is to two है, तो W two upon W three की इसका रेशियो बताना है। देखिए कैसे करते हैं। देखिए इसमें क्या दिया हुआ है, W one upon W two, यहाँ कर देते हैं एक, यहाँ डब्लू थ्री कर देते हैं। समझ गए। अब देखिए रेशियो किसका दिया है, डब्लू वन और डब्लू टू कितना दिया है टू, ये सामने टू और थ्री रख दिए। अब देखिए अब क्या दिया है डब्लू वन और डब्लू थ्री, यानी डब्लू वन और डब्लू थ्री क्या है वन इज टू टू, यानी डब्लू वन की वैल्यू क्या है वन है और डब्लू थ्री की वैल्यू टू है। समझ गए। तो यानी जो खाली बचा है, यानी इसके इसके बाद की खाली बचा है, तो जो बचा उसको क्या वहीं रख देते हैं, टू रख देते हैं। अब देखिए इसके आगे क्या खाली बचा है, यानी वन है तो इसको वन रख देते हैं। अब इसको मल्टीप्लाई कर देना है, यानी टू टू जा फोर हो गया, ये टू टू से वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू हो जाएगा, ये थ्री से थ्री हो जाएगा। समझ गए। अब यही क्या हो गया, इसका वैल्यू आ गया, ये डब्लू थ्री की वैल्यू फोर आ गई, डब्लू वन की वैल्यू टू आ गई और डब्लू टू की वैल्यू थ्री आ गई। अब देखिए किसका रेशियो पूछ रहा है, डब्लू टू और डब्लू थ्री, यानी डब्लू टू क्या है यहाँ पे थ्री है, यहाँ थ्री है और डब्लू थ्री यानी फोर है, यानी रेशियो क्या हो जाएगा थ्री इज टू फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा थ्री इज टू फोर. देखिए कौन सा ऑप्शन दिया हुआ है, पार्ट ए आपका यही ऑप्शन दिया हुआ है। समझ गए। तो इस तरह से आपका आज का सेशन प्रैक्टिस सेशन खत्म होता है। तो आप चैनल से बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर दीजिए। चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं फिर। Thank you, take care.